आज हम लोग समझने का प्रयास करेंगे कि अनुसंधान और आलोचना में क्या अंतर है। अनुसंधान को कहा जाता है रिसर्च और आलोचना को कहा जाता है क्रिटिसिज्म। इन बिंदुओं के आधार पर हम इस टॉपिक का अध्ययन करेंगे। सबसे पहले देखेंगे प्रस्तावना, उसके बाद देखेंगे अनुसंधान और आलोचना के मूल तत्व क्या हैं, क्या क्या विशेषताएं हैं अनुसंधान और आलोचना की, उसके मूल तत्व क्या हैं। और दूसरे बिंदु में देखेंगे अनुसंधान और आलोचना का पारस्परिक संबंध क्या है, कि आपस में उनका क्या संबंध होता है। फिर अनुसंधान और आलोचना में प्रमुख अंतर, और उसके बाद अनुसंधान और आलोचना में कुछ समानताएं। इसके पहले आपको मैं बता दूं कि अनुसंधान का अर्थ शोध भी होता है, शोध या फिर रिसर्च, और आलोचना को हम कहते हैं समालोचना या फिर समीक्षा। तो ये इन दोनों इन दोनों में क्या समानताएं हैं, क्या असमानताएं हैं और इन दोनों का आपस में क्या संबंध है, इसका अध्ययन करेंगे। सबसे पहले देखते हैं प्रस्तावना। अनुसंधान अथवा शोध और आलोचना, आलोचना को कहा जाता है समालोचना अथवा समीक्षा। अनुसंधान और आलोचना को पर्यायवाची समझना सही नहीं है, क्योंकि दोनों में आधारभूत अंतर होता है। तो ये दोनों क्या है, पर्यायवाची नहीं है। शब्दकोश में दोनों की अलग अलग परिभाषा दी गई है। वेबस्टर की न्यू वर्ल्ड डिक्शनरी में अनुसंधान को, रिसर्च को परिभाषित करते हुए इसे व्यवस्थित, सावधानीपूर्वक और संतुलित अन्वेषण कहा गया है, जिसमें ज्ञान के किसी विशेष क्षेत्र में स्थापित तथ्यों या सिद्धांतों की खोज की जाती है। अनुसंधान मतलब रिसर्च करना, इसे क्या कहा जाता है, व्यवस्थित और सावधानीपूर्वक संतुलित तरीके से किसी चीज की खोज करना, नए तथ्यों की खोज करना, मतलब ज्ञान के क्षेत्र में नई नई बातों की खोज करना अथवा जिन बातों की पहले खोज की जा चुकी है उसमें कुछ नए तथ्य जोड़ना। आलोचना में विश्लेषण के आधार पर निर्णय करने की प्रक्रिया होती है, लेकिन आलोचना में क्या है, गुण दोष का विवेचन किया जाता है किसी भी कृति का, गुण दोष का विवेचन किया जाता है और अंत में अपना निर्णय बताया जाता है कि ये वास्तव में यह कृति कैस, कैसी है। साहित्य या कला के संबंध में विश्लेषण की विभिन्न प्रणालियों का समालोचना में प्रयोग किया जाता है। तो विश्लेषण के विभिन्न मतलब जैसे मार्क्सवादी दृष्टिकोण के आधार पर या फिर छायावादी दृष्टिकोण के आधार पर, मनोविश्लेषणवादी दृष्टिकोण के आधार पर, इस और भी विभिन्न प्रकार की प्रणालियां हैं। इसके आधार पर क्या किया जाता है, किसी भी साहित्य या कला के संबंध में विश्लेषण किया जाता है, गुण दोष का विवेचन किया जाता है समालोचना में। समालोचना विश्लेषण के उपरांत मूल्यांकन भी करती है। समालोचना में खाली गुण दोष का विवेचन ही नहीं किया जाता, बल्कि किसी कृति अथवा साहित्यिक रचना का मूल्यांकन भी किया जाता है, उसकी व्याख्या भी की जाती है और उसका मूल्यांकन भी किया जाता है, ताकि जो साधारण जो पाठक है, जो समालोचक के जितना विद्वान नहीं है, वह भी उस कृति को समझ सके और उसके गुण दोष को समझ सके। न्यू वर्ल्ड डिक्शनरी में ही निर्णय करने की प्रक्रिया को आलोचना कहा गया है। तो वेबस्टर की न्यू वर्ल्ड डिक्शनरी है, उसमें निर्णय करने की प्रक्रिया, मूल्यांकन के पश्चात जो निर्णय किया जाता है उसे आलोचना कहा गया है।
कलात्मक संसार का समालोचनात्मक विश्लेषण और उसका मूल्यांकन आवश्यक है। मतलब कलात्मक संसार मतलब जो भी साहित्यिक कृति है अथवा कविता, गीत, गजल जो भी है, ललित कलाएं हैं या फिर फाइन आर्ट है, इन सब का विश्लेषण और मूल्यांकन करना आवश्यक है। समालोचक की कला यह है कि वह साहित्य पर अपनी टिप्पणी दे और उसकी समीक्षा करे और साथ ही वैज्ञानिक विश्लेषण भी उसमें उपलब्ध हो। यहाँ पर हम मुख्य रूप से साहित्यिक साहित्य के विषय में चर्चा कर रहे हैं। तो समालोचक की कला क्या है, उसका आर्ट क्या है कि वह साहित्य के संबंध में उसकी न केवल गुणदोष की विवेचन करे बल्कि उसकी मूल्यांकन भी करे, उसकी समीक्षा करे और साथ ही वैज्ञानिक विश्लेषण भी उसमें उपलब्ध हो। मतलब विभिन्न तथ्यों के आधार पर, रूप के आधार पर, शैली के आधार पर, भाषा के आधार पर या फिर अन्य कवियों अथवा लेखकों के साथ उसकी तुलना करके उसका वैज्ञानिक तरीके से विश्लेषण भी करे, उसकी समीक्षा करे, यह समालोचक का दायित्व है। अनुसंधानकर्ता क्या करता है? अनुसंधानकर्ता मतलब रिसर्चर, अनुसंधानकर्ता के लिए यह आवश्यक है कि वह वैज्ञानिक दृष्टिकोण का निर्वाह करे, जबकि आलोचना में समालोचक अपनी दृष्टि के अनुसार किसी भी कृति की समीक्षा करता है। अनुसंधान में क्या होता है? रिसर्च, यह वैज्ञानिक अथवा तकनीकी शब्दावली से लिया गया शब्द है, इसलिए जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण का निर्वाह करना पड़ता है, मतलब तथ्यों का, नई तथ्यों की खोज भी की जाती है और उसके आधार पर किसी निष्कर्ष तक पहुंचा जाता है। इसलिए अनुसंधानकर्ता के पास ज्यादा स्कोप नहीं होता, उसे सिर्फ तथ्यों की खोज करनी होती है। और जो समालोचक है वह क्या करता है? वह समीक्षा भी करता है, मूल्यांकन भी करता है। अनुसंधानकर्ता मूल्यांकन नहीं करता है। समालोचना को रचना की पुनर्रचना भी कहा गया है, जबकि अनुसंधान में यह संभव नहीं है। कई बार जब समालोचक किसी कृति की आलोचना करता है, समालोचना करता है, तो वह वास्तव में उस कृति की पुनर्रचना करता है, नए प्रकार से उस कृति की सृजन करता है, इसीलिए उसे क्या कहा जाता है? पुनर्रचना, पुनः उसकी रचना करना यह कहा जाता है, जबकि अनुसंधान में पुनः रचना करना संभव नहीं है। अब अनुसंधान और आलोचना के मूल तत्व देख लेते हैं अलग अलग। विश्वविद्यालय के अनुसंधान संबंधी नियमों के अंतर्गत चार बिंदु आवश्यक है। विश्वविद्यालय में जो रिसर्च करवाया जाता है एमफिल के लिए, पीएचडी के लिए, डीलिट के लिए, तब अनुसंधान के संबंध में चार बिंदु आवश्यक होते हैं। पहला है अनुपलब्ध तथ्यों का अन्वेषण या खोज। किसी कृति अथवा साहित्य के विषय में जो तथ्य अभी तक नहीं खोजे जा सके हैं उनकी खोज करना। दूसरा, उपलब्ध तथ्यों अथवा सिद्धांतों का नवीन आख्यान। आख्यान मतलब होता है वर्णन या विवरण देना, मतलब पहले से उसके संबंध में जो भी तथ्य उपलब्ध हैं, जो भी सिद्धांत उपलब्ध हैं, उसमें अपने नए तथ्यों को जोड़ना, उनकी व्याख्या करना, पुनर्व्याख्या करना, उनका विवरण करना, उनका विवरण देना, उनका वर्णन करना। दो काम है, एक तो नए तथ्यों की खोज करना और दूसरा जो तथ्य पहले से उस कृति के बारे में खोजे जा चुके हैं उनकी व्याख्या करना अथवा उसमें कुछ नई चीज जोड़ना, उनका विवरण देना। तीसरा है ज्ञान क्षेत्र की सीमा का विस्तार अथवा मौलिकता। जो अनुसंधान करता है उससे यह अपेक्षा की जाती है कि उसके, उसका जो अनुसंधान है वह मौलिक होना चाहिए, किसी की नकल नहीं होना चाहिए। इससे ज्ञान क्षेत्र की सीमा का विस्तार होगा, किसी साहित्यिक कृति के विषय में नए नए तत्व उजागर होंगे। प्रतिपादन शैली में संगठन।
मतलब भली भांति और व्यवस्थित रूप से समझाना। तो अनुसंधानकर्ता का यह दायित्व है कि वह न न केवल नए तथ्यों को खोजे और न ही पुराने तथ्यों में कुछ नई बात जोड़े, बल्कि उन्हें व्यवस्थित रूप से प्रस्तुत भी करे, है ना। यह अनुसंधानकर्ता का काम है कि व्यवस्थित रूप से समझाए, उसको अरेंज करे। आलोचना का आपने देखा होगा एमफिल या फिर पीएचडी या फिर डीलेट में हमको क्या लिखना होता है, उसका शोध का सार लिखना होता है, सिनॉप्सिस तैयार करना होता है व्यवस्थित तरीके से, यही है वो। आलोचना का शब्दार्थ, आलोचना का शब्दार्थ क्या है? सर्वांग, संपूर्ण। सर्वांग का तात्पर्य है संपूर्ण और सभी अंगों का निरीक्षण है। मतलब एक आलोचक किसी कृति का सभी प्रकार से उसका क्या करता है, निरीक्षण करता है, इंस्पेक्शन करता है। भाषा, भाषा शैली कैसी है, रूप कैसा है, किस दृष्टिकोण से प्रभावित है, साहित्यकार के जीवन के संबंध में सभी प्रकार से वह देखता है, सभी अंगों, रस, छंद, अलंकार, सभी प्रकार से वह देखता है। तो विभिन्न विचारधाराओं के आधार पर भी किसी कृति की आलोचना करता है। साहित्य के क्षेत्र में आलोचना से तात्पर्य है किसी वस्तु अथवा कृति की सम्यक व्याख्या अथवा उसका मूल्यांकन करता है। तो न केवल वह केवल गुण दोष की विवेचन करता है, बल्कि वह उस कृति की व्याख्या भी करता है और उसका मूल्यांकन भी करता है, ताकि जो साधारण पाठक है वह उस आलोचना को पढ़कर एक निश्चित निष्कर्ष तक पहुंच सके और कृति के वास्तव में मूल्य को समझ सके। इसमें कृति का सांगोपांग अच्छी तरह से निरीक्षण होता है, मतलब ए टू जेड सभी दृष्टिकोण से आलोचक उस कृति को देखता है, उसका निरीक्षण करता है और अंत में अपना निर्णय देता है, मूल्यांकन करता है। इसके अंतर्गत होने वाली प्रक्रिया के तीन भाग, भाग हैं। पहला प्रभाव ग्रहण, कि वह कृति कितनी प्रभावी है, आलोचक के ऊपर वह कृति कितना प्रभाव डाल पाई और पाठक के ऊपर कितना प्रभाव डाल पाएगी। दूसरा व्याख्या विश्लेषण, तो कि आलोचक जो है वह साधारण पाठक से ज्यादा विद्वान होता है, ज्यादा गुणी होता है, बहुत ज्यादा पढ़ा लिखा होता है, इसलिए वह किसी कृति में जो विभिन्न जो पद आए हुए हैं या फिर विभिन्न पैराग्राफ हैं उनकी व्याख्या करता है, विश्लेषण करता है, विचारधारा का और सभी चीजों का उसका विश्लेषण करता है, व्याख्या करता है और अंत में क्या करता है, मूल्यांकन अथवा निर्णय देता है, उसका मूल्यांकन करता है, उसके बारे में निर्णय देता है। और अनुसंधान और आलोचना का पारस्परिक संबंध क्या है यह देखते हैं। अनुसंधान और आलोचना में पारस्परिक संबंध भी है, क्योंकि दोनों की पद्धति में बहुत कुछ समानता है। तो इनमें पारस्परिक संबंध क्या है देखते हैं। फिर भी ये दोनों एक दूसरे का पर्याय नहीं है, दोनों में पारस्परिक संबंध तो है लेकिन ये पर्यायवाची शब्द नहीं है, एक दूसरे का पर्याय नहीं है। अनुसंधान में तथ्य का आख्यान, वर्णन या विवरण देना होता है और आलोचना में व्याख्या विश्लेषण। अनुसंधान में क्या करते हैं, वर्णन और विवरण देते हैं, विभिन्न तथ्यों का विवरण देते हैं, है ना, उनका वर्णन करते हैं। और आलोचना में क्या करते हैं, तथ्यों की व्याख्या करते हैं, विश्लेषण करते हैं। किंतु बिना तथ्य के विश्लेषण का कोई अर्थ नहीं है और बिना विश्लेषण के तथ्य के आधार स्पष्ट नहीं किया जा सकता। मतलब दोनों दोनों परस्पर निर्भर हैं।
तथ्यों को इकट्ठा करना और तथ्यों की व्याख्या करना, और तथ्यों की व्याख्या करने के लिए तथ्यों की आवश्यकता होती है। तो इस प्रकार आप कह सकते हैं कि अनुसंधान और आलोचना एक दूसरे के पूरक है। अतएव किसी भी कृति की विचार प्रक्रिया की संपूर्णता के लिए अनुसंधान और आलोचना को एक दूसरे का विरोधी नहीं, पूरक मानना चाहिए। अथवा जब भी हम किसी कृति के संबंध में अनुसंधान करते हैं अथवा किसी कृति की आलोचना करते हैं तो वास्तव में अनुसंधान और आलोचना एक दूसरे के विरोधी नहीं है, बल्कि एक दूसरे के पूरक हैं, कॉम्प्लीमेंट्री हैं, एक के बिना दूसरा अधूरा है। अब हम देखते हैं अनुसंधान और आलोचना में प्रमुख अंतर क्या होता है। यद्यपि अनुसंधान और आलोचना एक दूसरे के पूरक हैं, तथापि उनमें निम्नलिखित अंतर है। क्या क्या अंतर देखते हैं। अनुसंधान के लिए अनुपलब्ध तथ्यों का अन्वेषण खोज प्रमुख है, किंतु समालोचना प्रभाव ग्रहण को महत्व देती है। अनुसंधान के लिए क्या जरूरी है? किसी कृति के संबंध में जो तथ्य हमें उपलब्ध नहीं है उन तथ्यों को खोजना होता है। अनुसंधान में उनकी खोज की जाती है जो तथ्य उपलब्ध नहीं है। किंतु समालोचना में क्या है? समालोचना में पहले से कृति हमारे पास उपलब्ध है, उसका हमको मूल्यांकन करना है कि वह समालोचक के ऊपर कितना प्रभाव डाल पाती है वह कृति, अथवा पाठक के ऊपर वह कितनी प्रभाव डाल पाती है, प्रभाव ग्रहण। दूसरा है, अनुसंधान में उपलब्ध तथ्यों का भी नए ढंग से विवेचन किया जाता है, किंतु यह विवेचन वस्तु वस्तुपरक अर्थात वस्तु पर आधारित वस्तुगत ही हो सकता है। अनुसंधान में भी किसी कृति के संबंध में उपलब्ध तथ्यों का विवेचन तो किया जाता है कि इस कृति के संबंध में यही तथ्य उपलब्ध है, लेकिन यहाँ पर अनुसंधानकर्ता को उस विषय वस्तु से बाहर जाने की छूट नहीं होती, वह उस विषय वस्तु से बंधा रहता है, है ना, वस्तुपरक होता है। उसको सिर्फ उस कृति के संबंध में बताना है, बाहरी तथ्यों का उसको सहारा नहीं लेना है, मतलब वह बंधा हुआ रहता है, वस्तुगत होता है। जबकि आलोचना में व्याख्या और विश्लेषण में पर्याप्त स्वतंत्रता रहती है। जबकि आलोचना में क्या है, आलोचक के लिए यह बाध्यता नहीं है कि केवल वह उस विषय वस्तु से ही बंधा रहे, वह विषय वस्तु से बाहर भी जा सकता है, दूसरी कृतियों से, दूसरे जो सर्जक हैं, जो लेखक हैं, कवि से, उनसे इस कवि या लेखक की तुलना भी कर सकता है, विभिन्न विचारधाराओं तक जा सकता है। तो आलोचक आलोचक का काम क्या है? व्याख्या करना और विश्लेषण करना। तो आलोचक को ज्यादा छूट मिलती है। आलोचक और समालोचक, समीक्षक सभी एक ही चीज है। समालोचक वस्तुनिष्ठता, वस्तु पर ऑब्जेक्टिव के नियमों से अधिक नहीं बनता, जबकि अनुसंधान में वस्तुनिष्ठता को प्रमुख रूप से स्वीकार करना पड़ता है। तो समालोचक जो है वह किसी कृति की वस्तु अथवा कंटेंट अथवा विषय वस्तु उसके नियमों से बंधा हुआ नहीं होता है, वह उससे बाहर भी जा सकता है, उस कृति से बाहर भी निकल सकता है। जबकि जो अनुसंधान करता है, जो रिसर्च स्कॉलर है, वह क्या है, उसको उसी कृति की विषय वस्तु से बंधा रहना पड़ता है। चौथा, अनुसंधान में किसी भी रचना के संबंध में विचार करते हुए उसके ज्ञान क्षेत्र के विस्तार के साथ ही मौलिकता को भी महत्व देना पड़ता है और समालोचक मूल्यांकन या निर्णय प्रणाली को अपनाता है। तो रिसर्च स्कॉलर जब रिसर्च करता है तब वह किसी कृति के संबंध में नए नए तथ्यों को उजागर करता है, उससे ज्ञान क्षेत्र का विस्तार होता है। और अनुसंधान में जो रिसर्च स्कॉलर होता है उसकी जो मौलिकता है उसको अधिक महत्व प्रदान किया जाता है। जबकि समालोचक क्या है, समालोचक किसी कृति की व्याख्या करता है, विश्लेषण करता है, मूल्यांकन करता है, इसलिए वह निर्णय प्रणाली को अपनाता है। उसका काम है निर्णय देना, व्याख्या करना, विश्लेषण करना। इसके बाद समालोचना किसी भी विश्लेषण से किसी भी निष्कर्ष पर पहुंच सकती है, परंतु अनुसंधान में इसकी स्वतंत्रता नहीं होती। जैसे कोई समालोचक है किसी कृति की मार्क्सवाद के आधार पर विवेचना कर रहा है तो किसी भी निष्कर्ष तक पहुंच सकता है। यदि वह मनोविश्लेषणवाद के आधार पर किसी कृति की विवेचना कर रहा है तो उसके निष्कर्ष अलग होंगे। तो मतलब समालोचक जो है कृति के बारे में अलग अलग निष्कर्ष दे सकता है, जबकि अनुसंधान में इसकी स्वतंत्रता नहीं होती। अनुसंधान में इसकी आजादी नहीं होती कि कोई भी निष्कर्ष दे दे। वास्तव में जो तथ्य उसने इकट्ठे किए हैं, जो नए तथ्य उजागर किए हैं रिसर्च स्कॉलर ने, उसके आधार पर उसको परिणामों तक पहुंचना होता है, मतलब तथ्य परक होता है। अब अनुसंधान और आलोचना के विषय में यह भी स्पष्ट है कि अनुसंधान विज्ञान है। रिसर्च मतलब रिसर्च मतलब पता है कि यह विज्ञान है, क्योंकि वैज्ञानिक दृष्टिकोण का इसमें पालन किया जाता है, तथ्यों के आधार पर निष्कर्ष तक पहुंचा जाता है, जबकि आलोचना में विज्ञान और कला का समन्वय होता है। तो अनुसंधान का संबंध जहां केवल विज्ञान से है, यह केवल विज्ञान है, जबकि समालोचना में हमको विज्ञान और कला दोनों के सिद्धांतों का समन्वय करना पड़ता है। आलोचना एक ऐसा शास्त्र है जिसमें कला अनिवार्य रूप से अपेक्षित है, अनुसंधान में इसकी आवश्यकता नहीं होती। मतलब जो एक आलोचक होता है आमतौर पर लेखक या कवि होता है या कलाकार होता है, तो आलोचना एक ऐसा शास्त्र है जिसमें कला अनिवार्य रूप से शामिल है, आर्ट शामिल है, लेकिन अनुसंधान में इसकी आवश्यकता नहीं होती। अनुसंधान जरूरी नहीं है कि जो रिसर्च स्कॉलर है वह लेखक भी हो, कवि भी हो। अनुसंधान में वस्तुनिष्ठ दृष्टि, वैज्ञानिक जैसी तटस्थता और तथ्यों की खोज प्रमुख है, क्योंकि इसका संबंध विज्ञान से है, इसीलिए वह विषय वस्तु से बाहर नहीं जा सकता, वस्तु से, कंटेंट से। वैज्ञानिक जैसा तटस्थ रहना पड़ता है, अपनी भावनाओं को शामिल नहीं करना होता, किसी कृति से प्रभावित नहीं होना है उसको, और नए नए तथ्यों की खोज करना प्रमुख है। इस वैज्ञानिक प्रक्रिया के संदर्भ में विवरण विवरण देना, अनुक्रमणिका तैयार करना, परिशिष्ट बनाना, ग्रंथ सूची, पाद टिप्पणी मतलब फुट नोट्स जो किताब के नीचे में लिखे रहते हैं उनकी व्यवस्था की जाती है। अनुसंधान का यह शिल्प विधान आलोचना में आवश्यक नहीं है। तो जैसे आप अनुसंधान करते हैं तब क्या है, शोध कार्य में विभाजन करते हैं। जब कोई आप रिसर्च पेपर तैयार करते हैं, लिखते हैं, या फिर कोई आप वो बड़ा शोध प्रबंध तैयार करते हैं, तो ये सब सारी चीजें बनानी बनानी पड़ती है आपको। जबकि अनुसंधान की जो टेक्निक है, जो शिल्प है, जो मेथड है, रिसर्च का जो मेथोडोलॉजी है, वह आलोचना में आवश्यक नहीं है। अनुसंधान में ज्ञान का विस्तार आवश्यक है, किंतु आलोचना में काव्य की आत्मा का साक्षात्कार और संप्रेषण अनिवार्य है। अनुसंधान के द्वारा क्या है, ज्ञान का विस्तार होना चाहिए, किसी कृति के बारे में नए तथ्य उजागर होने चाहिए अनुसंधान के द्वारा, यह महत्वपूर्ण है। लेकिन आलोचना के द्वारा क्या होता है, समालोचना के द्वारा काव्य की आत्मा का साक्षात्कार और संप्रेषण अनिवार्य है। मतलब किसी कवि ने कुछ, किसी कविता की रचना की, अब आलोचक क्या है, उसकी व्याख्या करता है, विश्लेषण करता है, मूल्यांकन करता है।
और कवि से साक्षात्कार करता है, मतलब कवि क्या कहना चाहता है वास्तव में उसकी आत्मा का साक्षात्कार करता है। और संप्रेषण अनिवार्य है, मतलब समालोचक अथवा आलोचक ने किसी कृति की आलोचना की और उसको जब पाठक पढ़ता है तब क्या है, उस कृति का जो कथ्य है, जो विषय वस्तु है, वह आम पाठक तक क्या होता है, संप्रेषित हो जाता है, कम्युनिकेट हो जाता है। अब वह आलोचना की सहायता से किसी कृति को समझने में सक्षम हो जाता है। जैसे गजानन्द माधव मुक्तिबोध की एक रचना है अंधेरे में, अंधेरे में बहुत कठिन कविता समझी जाती है, तो जब हम आलोचकों के विभिन्न पाठ को पढ़ते हैं तब हमको वह कविता पूरी तरह से समझ में आ जाती है। तो यही उसका काम है, संप्रेषण और साक्षात्कार। अनुसंधान विज्ञान ही है, किंतु आलोचना में कला और विज्ञान का समन्वय होता है। इस कारण अनुसंधान अन्वेषणात्मक और आलोचना होती है रचनात्मक। अनुसंधान को विज्ञान समझा जाता है और आलोचना को कला और विज्ञान दोनों का समन्वय समझा जाता है। इसी कारण अनुसंधान क्या होता है, अन्वेषणात्मक। अन्वेषणात्मक मतलब खोज करना, किसी चीज की खोज करना इसमें शामिल है, किसी नए तथ्यों की खोज। और आलोचना क्या होती है, रचनात्मक होती है, क्योंकि आलोचना को क्या कहा जाता है, पुनर्रचना भी कहा जाता है। आलोचना आत्मनिष्ठ आत्मनिर्भर हो सकती है, किंतु अनुसंधान का वस्तुनिष्ठ वस्तुपरक ऑब्जेक्टिव होना आवश्यक है। जो आलोचक होता है वह अपनी विचारधारा, अपने दृष्टिकोण के आधार से किसी कृति की विवेचना करता है, उसका भी उस पर विचार विमर्श करता है, उसका मूल्यांकन करता है अपने दृष्टिकोण के हिसाब से, तो वह आत्मनिष्ठ आत्मनिर्भर होता है। किंतु जो अनुसंधान करता है, रिसर्च स्कॉलर है, वह अपनी भावनाओं का समावेश नहीं कर सकता रिसर्च में, उसको सब्जेक्ट के ऊपर ही निर्भर रहना पड़ता है कि किसी कृति की विषय वस्तु क्या है, उसी के संबंध में उसके नए तथ्यों की खोज करना है, तो वह विषय वस्तु से बंधा होता है, ऑब्जेक्टिव होता है, वस्तुनिष्ठ होता है। अनुसंधान और आलोचना पर्याय नहीं है, क्योंकि व्यापक संदर्भ में भी अनुसंधान में अन्वेषण और आलोचना में निरीक्षण परीक्षण की प्रधानता है। तो इसके बावजूद भी अनुसंधान और आलोचना एक दूसरे के पर्यायवाची शब्द नहीं है, एक दूसरे का पर्याय नहीं है, क्योंकि यदि हम व्यापक दृष्टिकोण से देखें, व्यापक संदर्भों में देखें, तो अनुसंधान में क्या शामिल है, अन्वेषण या खोज शामिल है, न तथ्यों का अनुसंधान शामिल है। जबकि आलोचना में क्या है, निरीक्षण, परीक्षण, विचार विमर्श, व्याख्या और मूल्यांकन शामिल है, निर्णय शामिल है। अब अनुसंधान और आलोचना में कुछ समानताएं भी हैं, क्या समानताएं देखते हैं। अनुसंधान और आलोचनाओं में विषमताओं के साथ ही परस्पर संबंध है, क्योंकि दोनों किसी धरातल पर पर्याप्त समानता से जुड़े हैं। इसीलिए यह कहा जाता है कि अनुसंधान और आलोचना एक दूसरे के पूरक हैं, एक के बिना दूसरा अधूरा है। अनुसंधान और आलोचना में मुख्य रूप से निम्नलिखित समानताएं, इनकी प्रणालियां समान है, मतलब दोनों में हम तथ्यों को, तथ्यों का, तथ्यों को इकट्ठा किया जाता है, उसके आधार पर फिर अनुसंधान होता है या फिर उसके तथ्यों के आधार पर समालोचना होती है, तो प्रणाली लगभग समान है।
व्याख्या विश्लेषण, व्याख्या और विश्लेषण और निर्णय अनुसंधान में भी और आलोचना में भी। तो आप देख चुके हैं व्याख्या और विश्लेषण निर्णय अनुसंधान में भी शामिल है, आलोचना में भी शामिल है। अनुसंधान में जो तथ्याख्यान है, मतलब तथ्यों का विवरण देना है, वही आलोचना में व्याख्या विश्लेषण है। तो अनुसंधान में क्या करते हैं, बहुत सारे तथ्य इकट्ठा करते हैं, उसके बारे में, उसके आधार पर किसी निष्कर्ष पर पहुंचते हैं, तथ्यों का विवरण देने के बाद निष्कर्ष पर पहुंचते हैं अनुसंधान में। और आलोचना में क्या करते हैं, उन्हीं तथ्यों को उनका एक्सप्लेन करते हैं, उसकी व्याख्या करते हैं। इसमें भी तथ्यों की व्याख्या करते हैं। दोनों में विवेचन, विवेचन मतलब विचार विमर्श करना, कार्य कारण सूत्र का अन्वेषण कि किस कारण से कोई कार्य होता है, किस कारण से कोई कवि अथवा लेखक सृजन कार्य में शामिल होता है, उसकी प्रेरणा क्या रही है, परस्पर संबंध क्या संबंध है, है ना, मतलब लेखक की और विभिन्न विचारधाराओं से अथवा कवि की और विभिन्न विचारधाराओं से क्या संबंध है परस्पर। अर्थ व्यंजना आदि का उद्घाटन समान रूप से होता है। अर्थ के व्यंजना मतलब यदि आप किसी रिसर्च पेपर को पढ़ते हैं या फिर किसी आलोचना को पढ़ते हैं, तब क्या होता है, आप उसके अर्थ को समझने में सक्षम होते हैं। तो दोनों में अर्थ की अभिव्यक्ति समान रूप से होती है। पक्ष विपक्ष के संतुलन के आधार पर निष्कर्ष और निर्णय की पद्धति भी प्राय दोनों में समान होता है। मतलब किसी कृति के संबंध में क्या उसके, अम, अम, उसके मूल्यांकन करते समय कौन सी विचारधारा या धारणाएं उसके पक्ष में है, कौन सी विपक्ष में है, कौन सी बातें उस कृति के पक्ष में है, कौन सी बातें पॉजिटिव हैं, कौन सी बातें नेगेटिव हैं, उसके आधार पर निष्कर्ष और निर्णय की पद्धति दोनों में लगभग समान ही होती है। आलोचनात्मक प्रतिभा के बिना उत्कृष्ट अनुसंधान संभव नहीं है। मतलब किसी रिसर्च स्कॉलर में यदि आलोचन, आलोचना करने की प्रतिभा नहीं है तब वह अच्छा अनुसंधान नहीं कर सकता। मतलब जो रिसर्च स्कॉलर होता है उसको तथ्यों को छानबीन करना, मूल्यांकन करना भी आना चाहिए। अनुसंधान और आलोचना की प्रविधि में यह समानता है कि दोनों में संकलन और विश्लेषण होता है। अनुसंधान में भी किसी कृति के संबंध में नए तथ्यों का, नए तथ्यों को इकट्ठा किया जाता है, उनका अनुसंधान किया जाता है रिसर्च में, और आलोचना में भी क्या किया जाता है, तथ्यों का संकलन किया जाता है और उसका विश्लेषण किया जाता है। आलोचना अनुसंधान को और अनुसंधान आलोचना को व्यापकता प्रदान करता है, अतएव वे समानार्थी न होते हुए परस्पर पूरक है। आलोचना के माध्यम से क्या होता है, अनुसंधान को, और अनुसंधान के माध्यम से आलोचना को व्यापकता प्रदान प्राप्त होती है। मतलब नए नए तथ्य उजागर होते हैं और दोनों को पढ़कर, चाहे आप आलोचना को पढ़ें या फिर किसी कृति के संबंध में रिसर्च पेपर को पढ़ें, शोध पत्र को पढ़ें, दोनों को पढ़कर पाठक को ही लाभ होता है और किसी कृति अथवा साहित्यकार के संबंध में नई नई बातों का पता चलता है। अतः यह, अतः यह समानार्थी ना होते हुए परस्पर पूरक है। अब हम निष्कर्ष देखते हैं। अनुसंधान और आलोचना के संबंध में यह निष्कर्ष उपयुक्त है कि वे दोनों पर्याय न होते हुए भी उनमें अनेक समानता है। दोनों का अर्थ एक ही नहीं होता, दोनों समानार्थी नहीं होते, लेकिन इसके बावजूद भी दोनों में बहुत सारी समानताएं हैं।
अच्छी आलोचना वही है जिसमें अनुसंधान की संभावना हो और अच्छा अनुसंधान वही है जिसमें आलोचनात्मक प्रतिभा का समावेश हो। तो अच्छी आलोचना कौन सी मानी जाएगी? जिसमें अनुसंधान की गुंजाइश हो, कुछ नई चीज जोड़ने की गुंजाइश हो, नए तत्व। और अच्छा अनुसंधान कौन सा है कि जिसमें जो रिसर्च स्कॉलर है, जो शोध करता है, उसमें आलोचनात्मक प्रतिभा भी होनी चाहिए। अतएव अनुसंधान और आलोचना को समानार्थी पर्याय तो नहीं माना जा सकता, दोनों समानार्थी तो नहीं है, किंतु उन्हें परस्पर विरोधी मानना भी तर्कसंगत नहीं है। भले ही हम नहीं कहते कि दोनों समानार्थी है, लेकिन दोनों परस्पर विरोधी भी नहीं है। अनुसंधान और आलोचना का परस्पर संबंध इस तथ्य पर निहित है कि ये दोनों समानार्थी नहीं है तो परस्पर विरोधी भी नहीं है, बल्कि परस्पर परस्पर पूरक है। ये दोनों समानार्थी नहीं तो नहीं है, लेकिन दोनों विरोधी भी नहीं है, बल्कि एक दूसरे के पूरक हैं, एक के बिना दूसरे का कोई अस्तित्व नहीं है। अतः अंतर संबंधों के इस युग में अनुसंधान और आलोचना पृथक पृथक रहते हुए एक दूसरे के दृष्टिकोण का समन्वय कर अधिक अर्थवान और प्रासंगिक हो सकते हैं, क्योंकि अनुसंधान में आलोचना के समावेश से वह अधिक प्रासंगिक होती है और समालोचना भी अनुसंधान का समावेश कर अधिक सार्थक बन जाती है। मतलब आज जो हमारे जीवन के जो विभिन्न क्षेत्र हैं उनको आपस में एक दूसरे से संबंधित है, कोई भी क्षेत्र दूसरे क्षेत्र से अलग नहीं है। अतः ऐसे में यदि कोई आलोचक अनुसंधान से प्राप्त तथ्यों का अपनी आलोचना में उपयोग करता है अथवा कोई अनुसंधानकर्ता आलोचनात्मक दृष्टिकोण अपनाता है, तभी ये दोनों आलोचना और जो शोध कार्य है ये दोनों एक दूसरे के पूरक होंगे और दोनों ही प्रासंगिक होंगे, सार्थक होंगे। तो इस प्रकार आपने आज देखा अनुसंधान और आलोचना में आपस में क्या संबंध है। यदि मेरा आज का एपिसोड अच्छा लगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताएं। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। साथ ही इस वीडियो के जो नोट्स हैं, इस व्याख्यान का जो नोट्स है, मैंने नीचे पीडीएफ बनाकर डाल दिया है, वहाँ लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही यदि आप चाहें तो मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने नीचे दे दिया है, मेरे टेलीग्राम चैनल से भी आप जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।